सो हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे top seven Hollywood magic fantasy adventure movie के बारे में। ऑलमोस्ट सारी मूवीज आपको हिंदी में मिल जाएंगी, सिर्फ एक मूवी को छोड़ करके। तो हमारी पहली मूवी है the school for good and evil. 2022 में इस मूवी को रिलीज किया गया है। मूवी के अंदर हमें सोफिया और उसके दोस्तों की कहानी देखने को मिलती है, जो कि एक ऐसे स्कूल में पढ़ती है जहाँ पर उन बच्चों को ट्रेनिंग दी जाती है जिनके अंदर कुछ स्पेशल, कुछ यूनिक पावर होती है। दरअसल वहाँ पर ऐसे बच्चों को तैयार किया जाता है जो कि गॉड्स और इविल्स के बीच जो बैलेंस है उसे बनाए रख सके और शांति बनाए रख सके दुनिया में। लेकिन जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ती है, सोफिया और उसके दोस्तों को कई सारे स्कूल के डार्क सीक्रेट्स के बारे में पता चलता है। आखिर तक और क्या कुछ होता है वो जानने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। मूवी आपको नेटफ्लिक्स पर मिल जाएगी हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में। अब देखो, मूवी बहुत ज्यादा कमाल की ऐसा नहीं कहूंगा, मूवी वन टाइम वॉच है, आपका अच्छा खासा टाइम पास कर देगी। हमारी अगली मूवी है स्लम्बरलैंड। इस मूवी को 2022 में रिलीज किया गया है। मूवी के अंदर हमें कहानी दिखाई जाती है एक टीनेजर लड़की की, जिसके पिता जाते हैं समुद्र के अंदर, लेकिन वहां से वो कभी लौट के नहीं आते हैं। उसके बाद से ये लड़की बहुत ही ज्यादा अकेली हो जाती है और ये अपने चाचा के साथ रहना शुरू कर देती है। लेकिन अभी भी इस लड़की को कहीं ना कहीं लगता है कि वो अपने पापा से एक बार मिल सकती है, उनसे बात कर सकती है। और तभी एक दिन इसे स्लम्बरलैंड के ड्रीम वर्ल्ड का एक मैजिकल मैप मिल जाता है, जिसके मदद से ये स्लम्बरलैंड के अंदर चली जाती है और वहां पर इसे ऐसा लगता है कि वो अपने पिता से फिर से मिल सकती है। और वहां पर इसे बिल नाम का एक बंदा भी मिलता है जो कि इसकी मदद करता है, लेकिन वो जादुई दुनिया बहुत ही ज्यादा खतरनाक होती है। वहां पर इस लड़की को और फिल को बहुत सारी मुश्किलों का सामना भी करना पड़ता है। आखिर तक ये लड़की अपने पिता तक पहुंच पाती है या नहीं, या फिर इस मूवी की पूरी कहानी का ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। Film definitely one time watch film है, ये फिल्म आपको जरूर इंप्रेस करेगी। आखिर तक ये लड़की अपने पिता से मिल पाती है या नहीं, या फिर इस मूवी की पूरी कहानी क्या है, ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। ये एक बेहतरीन फैंटेसी एडवेंचर मूवी है। मूवी आपको बहुत इंटरटेन करेगी, देखना जरूर। ये मूवी आपको नेटफ्लिक्स पर हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में देखने को मिल जाएगी। हमारी अगली मूवी है द ग्रेट वॉल और ये मूवी 2016 के अंदर आई थी। अब मुझे पता नहीं है कि लोग इस मूवी को इतना ज्यादा हेट क्यों करते हैं। पर्सनली ये मूवी मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आई थी। मूवी की कहानी के बारे में बात करूँ तो दो यूरोपियन चोर होते हैं जो कुछ चोरी करने के लिए ढूंढ रहे होते हैं। चोरी करने की तलाश में उनकी एक सीक्रेट आर्मी से मुलाकात हो जाती है जो कि चाइना के ग्रेट वॉल पे काम करती है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग ये है कि ग्रेट वॉल पे पूरी फौज काम कर रही होती है एक अजीब से क्रिएचर से दुनिया को बचाने के लिए। अब वो क्रिएचर बहुत ही ज्यादा ब्रूटल, बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है और वो ग्रेट वॉल को पार करके चाइना के अंदर घुसने की कोशिश करता है। तो जो आर्मी होती है वो चाइना को बचाने की कोशिश करती है पूरी मूवी के अंदर। तो जो शुरुआत में दो फौजी होते हैं वो इनको बोलते हैं कि हम तुम्हारी मदद करेंगे इस क्रिएचर को खत्म करने के अंदर। तो वो खत्म कर पाते हैं कि नहीं, या फिर इन लोगों की कहानी कैसे आगे बढ़ती है जानने के लिए आपको मूवी देखनी पड़ेगी। मूवी फुल ऑन एडवेंचर है। ये मूवी आपको जरा भी बोर नहीं करेगी। ये मूवी मेरी पर्सनल फेवरेट लिस्ट में आती है। मूवी के अंदर आपको अच्छा खासा एक्शन देखने को मिल जाता है। मूवी के अंदर काफी फेमस कलाकार भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मैट डेमन और पेड्रो पास्कल, जो कि जाने माने एक्टर हैं। मूवी के अंदर एक अच्छा कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है और ये मूवी देखते समय आपको कुछ फ्रेश भी फील आएगा क्योंकि आप कुछ नया देख रहे होते हो। तो ये मूवी मैं जरूर रिकमेंड करूंगा, एक बार जरूर देखें। ये मूवी आपको नेटफ्लिक्स पर हिंदी में देखने को मिल जाएगी। अब बढ़ते हैं अपनी अगली मूवी के ऊपर। तो हमारी अगली मूवी है वॉरक्राफ्ट और ये मूवी 2016 के अंदर आई थी। तो ये मूवी आपको पता ही होगा कि बहुत सालों पहले एक गेम हुआ करता था वॉरक्राफ्ट नाम का, जिसे लोग खेलते थे, अभी भी लोग खेलते कि नहीं मुझे नहीं पता। उसी गेम के ऊपर इस मूवी को बनाया गया है। उम्मीद करी गई थी ये मूवी बहुत ज्यादा हिट होगी, लेकिन ये मूवी ज्यादा चल नहीं पाई। लेकिन जब ये मूवी ओटीटी पे आई तो लोगों को काफी पसंद आने लगी। मूवी कहानी के बारे में बात करूँ तो मूवी के अंदर हमें एक अलग पैरेलल वर्ल्ड दिखाया जाता है, जहाँ पे अलग अलग टाइप की प्रजाति रहती है। मूवी के अंदर आपको बहुत अलग अलग टाइप के क्रिएचर देखने को मिलते हैं, बड़े बड़े हाथी, बड़े बड़े जानवर, जो कि बिल्कुल अलग दिखते हैं नॉर्मल लाइफ से। और मूवी के अंदर आपको पैरेलल वर्ल्ड में कुछ इंसान भी देखने को मिल जाएंगे। अब होता क्या है कि इस मूवी के दौरान वो लोग एक अलग पोर्टल खोल लेते हैं असली दुनिया में आने के लिए। अब फिर जब वो इंसानी दुनिया में आने जाने लगते हैं तो आप समझ सकते हो कि इंसानों को दिक्कत होने लगती है। इंसान नहीं चाहते हैं कि ये सारे क्रिएचर हमारी दुनिया के अंदर आए।
तो इन दोनों की वॉर में कौन जीतता है, मूवी में आखिरी में क्या होता है, ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। इस मूवी का पीक मोमेंट था इसका लास्ट का एंड वाला फाइट। जो फिल्म के लास्ट में एक वॉर सीन दिखाया गया है वो बहुत ही ज्यादा ब्रिलियंट है। वो फाइट देख के आपको पूरा मजा आने वाला है। लेकिन ये मत सोचना कि इस मूवी का एंड ही सिर्फ ज्यादा अच्छा है, लेकिन जो प्रोसेस भी दिखाया गया है पूरी मूवी आपको काफी एंटरटेन भी करेगी। ये मूवी आपको प्राइम वीडियो में देखने को मिल जाएगी, हिंदी में भी ये मूवी अवेलेबल है। तो बढ़ते हैं हमारी अगली मूवी की तरफ। इस मूवी का नाम है डे ब्रेकर्स। ये एक हॉरर बेस्ड एक्शन मूवी है और ये मूवी 2009 के अंदर आई थी और इस मूवी का कॉन्सेप्ट काफी अलग देखने को मिलता है। दुनिया के अंदर कहीं ना कहीं एक वैम्पायर होता है जो कि सबको काट के वैम्पायर कर देता है और अब पूरी दुनिया के अंदर वैम्पायर्स का राज है। वैम्पायर्स सारी दुनिया चला रहे हैं, जितना भी बिजनेस हो रहा होता है वो वैम्पायर्स कर रहे होते हैं। जैसे इस मूवी में दिन होता है सारी सड़कें आपको खाली देखने को मिलेंगी, जैसा कि रियल लाइफ में रात में होता है, क्योंकि वैम्पायर्स दिन में नहीं घूम सकते। जितना भी बिजनेस ऑपरेशन हो रहे होते हैं वो सारे रात में होते हैं। लेकिन इन लोगों के साथ दिक्कत तब आने लगती है जब इंसानों का सारा खून खत्म होने लगता है। सोच के देखो, जब सारे इंसान खत्म हो जाएंगे तो ये लोग खाएंगे पियेंगे क्या, क्योंकि ये लोग नॉर्मल फूड तो खा नहीं सकते। तो जब सारे इंसान खत्म होने लगते हैं तो इनकी समस्या बढ़ जाती है। तो इस फिल्म का जो मेन लीड हीरो होता है वो पता लगा रहा होता है किस तरीके से बिना इंसानी खून के भी सर्वाइव किया जा सकता है। तो वो पता लगाने की जर्नी में क्या करता है वो सब आपको इस मूवी में देखने को मिलेगा। अब देखो भाई, इस मूवी का आइडिया काफी अलग और काफी नया और देखने में काफी अच्छा लगता है, लेकिन उस आइडिया को आते आते मूवी काफी देर कर देती है। तो मूवी का जो शुरुआती पार्ट है कुछ हद तक काफी ड्रैग देखने को मिलता है आपको, लेकिन अगर एक बार आप इस मूवी को पूरी देखते हैं तो आपको ये मूवी टाइम वेस्ट नहीं लगने वाली। सेकंड हाफ में मूवी काफी ज्यादा ग्रिपिंग और थ्रिलिंग बन जाती है। अगर आपने ये मूवी देखनी शुरू की तो आपको ऐसा जरूर फील होगा कि इस मूवी का एंड देखकर ही आपको इस मूवी को खत्म करना चाहिए। तो इस मूवी को एक बार ट्राई जरूर करना अगर अभी तक नहीं देखी। मुझे पर्सनली इस मूवी कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा अलग लगा। ये मूवी हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, लेकिन ये मूवी आपको किसी ओटीटी पे देखने को नहीं मिलेगी। इसको देखने के लिए आपको इंटरनेट के जुगाड़ की शक्ति का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो हमारी अगली मूवी है अनचार्टेड। ये मूवी 2022 के अंदर आई थी। ये मूवी पहले से ही काफी फेमस है, लेकिन मैंने इस फिल्म को काफी टाइम तक इग्नोर किया। इस मूवी में आपको स्पाइडरमैन भी देखने को मिलता है, यानी कि टॉम हॉलैंड। इस मूवी की कहानी के बारे में बात करें तो नेथन और विक्टर नाम के दो बंदे होते हैं जो कि पार्टनर अप करते हैं एक 500 साल पुराने खजाने को ढूंढने की तलाश में। और जाहिर सी बात है, अगर खजाने की बात है तो सिर्फ यही दो लोग नहीं होते हैं जो उसे ढूंढ रहे होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं इसको ढूंढने वाले। तो बड़ा सवाल ये खजाना क्या है और खजाना इन्हें मिलता है कि नहीं, या फिर खजाना किसे मिलता है, इस सफर में इन्हें क्या क्या सामना करना पड़ता है, ये जानने के लिए आपको मूवी देखनी पड़ेगी। और ये मूवी आप जरूर देखिएगा, ये एक प्योर एडवेंचर मूवी है। इस मूवी के अंदर आपको मल्टीपल लोकेशन देखने को मिलेंगे, प्योर एडवेंचर देखने को मिलेगा, अच्छे अच्छे एक्शन सीन्स भी देखने को मिलेंगे, कुछ कुछ एक्शन सीन्स काफी ज्यादा थ्रिलिंग भी हैं और कई सारे क्लूज भी देखने को मिलेंगे जो आपको खजाने की तरफ ले जा रहे होंगे। तो इस मूवी को देखते समय आपको अपना दिमाग खुला रखना है। मुझे पर्सनली ये मूवी ओवरऑल बहुत ज्यादा इंगेजिंग लगी थी। मूवी के माइनस पॉइंट के बारे में बात करूँ तो मूवी स्टार्टिंग अच्छी लगती है, लेकिन बीच में आते आते थोड़ी थोड़ी बैठ सी जाती है। लेकिन जैसे जैसे मूवी क्लाइमेक्स की तरफ बढ़ने लगती है, मूवी के अंदर आपका इंटरेस्ट दोबारा से बढ़ने लगता है। जो बीच का पार्ट है मूवी का कहीं ना कहीं डिस्कनेक्ट करता है, शायद इसीलिए मूवी उतनी ज्यादा हिट नहीं हो पाई थी। लेकिन ओवरऑल एक ये एंटरटेनिंग मूवी है, एक अच्छा एडवेंचर एक्सपीरियंस करा देती है, तो ट्राई जरूर करना एक बार। ये मूवी आपको सोनी लिव पे देखने को मिल जाएगी और हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है। तो बढ़ते हैं हमारी आखिरी मूवी की तरफ। ये मूवी मेरी पर्सनल फेवरेट लिस्ट में आती है। इस मूवी का नाम है Dungeons and Dragons Honour Among Thieves. ये मूवी 2023 में रिलीज हुई थी और ये मूवी भी pure fantasy adventure action movie है। इसी के साथ साथ इस मूवी में आपको स्पेशली कॉमेडी बहुत अच्छी देखने को मिलती है, मतलब हर चीज काफी परफेक्ट देखने को मिलती है इस मूवी के अंदर। मैंने इस मूवी को पर्सनली इतना ज्यादा एंजॉय किया था कि मैंने मूवी को दो बार देखा था। तो इस मूवी की कहानी के बारे में बात करूँ तो इसके अंदर आपको एक चोरों का ग्रुप दिखाया जाता है जो कि एक बड़ी चोरी करने का प्लान करते हैं और वो वहां पे पहुंच भी जाते हैं, लेकिन वहां पे उन्हें अपने ही ग्रुप का एक बंदा धोखा दे देता है, जिसकी वजह से वो सारे चोर पकड़े जाते हैं और उनको सजा मिलने लग जाती है।
और मैं आपको स्पेशली बता दूं कि इस मूवी की अभी तक मैंने सिर्फ शुरुआत की दस मिनट की ही स्टोरी बताई है। इस मूवी के बारे में मैं इसे ज़्यादा नहीं बताऊंगा आपको, क्योंकि मूवी एक एक पॉइंट पर आपको एडवेंचर एक्सपीरियंस कराएगी। अगर मैंने इस मूवी के बारे में आपको और ज़्यादा बताया तो आपका मजा स्पॉइल हो जाएगा। मूवी के अंदर आपको भर भर के मैजिक देखने को मिलेगा, बहुत सारे नए क्रिएचर भी देखने को मिलेंगे और कई सारी जादुई लोकेशन भी देखने को मिलेगी। तो अगर आप मैजिक फैंटेसी एडवेंचर मूवी देखना पसंद करते हो तो ये मूवी आपके लिए एक ट्रीट का काम करेगी। हाईली रिकमेंड करता हूँ मैं इस मूवी को, तो जरूर देखना अगर अब तक नहीं देखी है तो। ये मूवी आपको प्राइम वीडियो पे देखने को मिल जाएगी और हिंदी में भी अवेलेबल है। तो ये थी वो top seven magic adventure movies. आपने इनमें से कौन कौन सी मूवी देखी है हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में अगला टॉपिक बताएं कि आपको किस टॉपिक पे नया रिकमेंडेशन वीडियो चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और इसी के साथ मैंने top ten brutal survival movie पे भी एक रिकमेंडेशन वीडियो बनाया जिसे आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो। तो अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट में बता दें। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।